Hello everyone, myself Kritika Sharma and welcome to our channel. Student, जैसे कि पता है आपको, हमने स्टार्ट की है सीरीज़ Chemistry Super Series, जिसमें कि हम कर रहे हैं top 500 plus important questions। यह सीरीज़ medical हो नॉन मेडिकल हो, दोनों के लिए बेनिफिट होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे हम कर रहे हैं टैट के सारे previous year question paper। और ये सीरीज़ इस तरीके से बनी है कि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जिसमें कि आती है आपको जनरल Chemistry, उसके लिए बेनिफिट है, पीजीटी के एग्जाम के लिए बेनिफिट है, टीजीटी के आपके एग्जाम के लिए ये सीरीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस सीरीज़ को कंप्लीट देखिएगा, देख लेना, आप खुद ऑब्जर्व करना, बहुत सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे। और टैट के तो यहाँ पे हमने सारे previous year question ऐड किए हुए हैं। अगर आप ये जो 20 लेक्चर्स हैं इनको आप कंप्लीट देख लोगे तो गारंटी के साथ मैं बोल सकती हूँ कि आपका Chemistry का अच्छा स्कोर रहेगा, क्योंकि यहाँ पे हमने हर टॉपिक को लेके किया है और प्रीवियस ईयर तो हमने सारे लिए ही हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारा आज का session. So your first question is chemical formula of Chile saltpetre. देखो सॉल्ट पीटर होता है जहां पे होता है NO2, but इनमें सॉरी NO3, but यहाँ पे सभी में ही NO3 है, तो आप चाइल्ड सॉल्ट पीटर कौन सा हुआ? देखो ये आ गया आपका पोटाशियम नाइट्रेट, इसको बोला जाएगा। गन पाउडर का आपको मैंने पहले भी करवाया था, गन पाउडर का जो मेन कंपोनेंट है जैसे ब्लैक पाउडर होता है, वो क्या होता है आपका पोटाशियम नाइट्रेट से। ठीक है, ये समझ आ गया। फिर आता है आपका Chile saltpetre. Chile saltpetre करके आएगा अगर, तो आप लिखोगे सोडियम नाइट्रेट। इसका यूज किया जाता है आपका एग्रीकल्चर में। देखो सोडियम नाइट्रेट आ गया, आपको ऑप्शन पूछा था चाइल्ड सॉल्ट पीटर, तो option B is the correct. अब देखते हैं नेक्स्ट भी हमें है जहां पीटर का नाम आ गया, वहां आ जाएगा NO3। तो जब कैल्शियम होगा तो इसे बोलेंगे लाइम सॉल्ट पीटर, और ये मैन्योर को बनाने में हेल्प करता है। लास्ट का तो आपको पता ही है N2O, लाफिंग गैस के नाम से हम इसे जानते हैं। अब सोचोगे कि जैसे टीवी में दिखाते हैं हंसते हैं वैसा होता है। देखो लाफिंग गैस के नाम से ये तो फेमस है, बट लाफिंग की हंसी आए ऐसा नहीं है, ये हमें अनकॉन्शियस में हेल्प करती है। तो I think आपका डाउट सॉल्ट पीटर आएगा, तो आपको ऑप्शन अगर दिया होगा इनमें से तो नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट मेन लिखोगे, बट अगर स्पेसिफिक चाइल्ड सॉल्ट पीटर या आपका लाइम सॉल्ट पीटर के नाम से आएगा तो आप इन पे टिक करोगे। अगर नॉर्मल पूछा गया आपका सॉल्ट पीटर तो आप पोटेशियम नाइट्रेट को क्लिक करोगे, यानी आपका ऑप्शन ए करेक्ट होगा तब। चाइल्ड सॉल्ट पीटर के लिए सोडियम नाइट्रेट। ठीक है, I think आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Gold number minimum in case of.
गोल्ड नंबर किसमें मिनिमम है? पर पहले तो समझना पड़ेगा कि गोल्ड नंबर होता क्या है। गोल्ड नंबर होता है एक मिनिमम वेट, मतलब सबसे स्मॉल क्वांटिटी जो प्रोटेक्ट करेगी कोलॉइड को to required prevent a coagulation. जो कोगुलेशन से बचाने के लिए जितनी क्वांटिटी चाहिए किसी भी सब्सटेंस की, वो आती है गोल्ड नंबर। तो इन सब में किसका गोल्ड नंबर सबसे कम होगा? तो इसमें रहेगा जिलेटिन का। तो यानी आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है? ए। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है process of a zone refining used in the purification of. Zone refining method है जो किसकी प्योरिफिकेशन के लिए हेल्प करता है? ये हेल्प करता है आपका जर्मेनियम, गैलियम, सिलिकॉन के लिए। तो यहाँ आ गया आपका जर्मेनियम, यानी आपका option B is the correct. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको आता है वो आता है presence of a three unpaired electron in phosphorus atom can be explain by. ये किस रूल के द्वारा एक्सप्लेन किया गया है? पॉलिस रूल। पॉलिस रूल बोलता है आपका सबसे, ये बोलता है पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल भी बोल सकते हैं, रूल करके भी इसका नाम आ सकता है। इसे बोलते हैं no two electron same atom can be exactly same energy. जैसे कि आप ये है आपका ऑर्बिट, इसमें इलेक्ट्रॉन फिल हो रहे हैं, तो जो सेकंड इलेक्ट्रॉन फिल होगा वो कभी भी पहले वाले की तरह सेम नहीं होगा, सारे ही अलग होंगे। फिर आता है आपका अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल बोलता है आप, आप किसी भी चीज़ का exact momentum and weight measure नहीं कर सकते। फिर आता है आपका हंट्स रूल। हंट्स रूल बताता है कि पहले क्या करोगे आप, सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन फिल करोगे, हाफ फिल करोगे, फिर फुली फिल करने की कोशिश करोगे। और आपको पता है half fill and fully fill most stable होते हैं कंपेयर टू उससे। जैसे कि माना इसमें फिल होने हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन, इसमें फिल है आपके माना थ्री, तो ये मोर स्टेबल है। अगर इसमें एक और आ जाता है मतलब फोर हो जाते हैं, तो आप सोचोगे कि ये ज़्यादा है तो ये ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए। बट इसमें क्या होगा कि पहले क्या होगा, इसमें जो अगर ये हाफ फिल्ड है तो ये स्टेबल है, बट एक एक्स्ट्रा आ गया तो अनस्टेबल हो गया। तो स्टेबल कौन से है, या तो हाफ फिल्ड है या फुली फिल्ड है। तो इस तरीके से ये फिल होगी। पहले ऐसा नहीं होगा कि पहले इसमें एक में भर दिए दोनों, फिर नेक्स्ट में भरे, ऐसा नहीं, पहले एक एक सबको बंटेगा, फिर उसके बाद फिलिंग होगी।
तो इसमें ऑप्शन तो आपका सी करेक्ट आ गया। नेक्स्ट आता है अफोआ प्रिंसिपल। तो यहाँ पे बोला है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे फिल करनी है वो बताया गया है। लोएस्ट एनर्जी पहले फिल होगी, उसके बाद हाईएस्ट की तरफ जाएंगे। जैसे कि जैसे ये एरो बताया है ये पहले फिल होगा, पहले one S, two S, two P, three S, फिर two P, four S, three D, four P and five S, इस तरह से फिल होंगी। तो I think आपके डाउट क्लियर होंगे, ऑप्शन आपका हंड्स रूल पता लग गया। चलिए फिर आता है आपका next question, which of the following species does not exist under a normal condition. कौन सी स्पीसीज इसमें से नॉर्मल कंडीशन में नहीं एग्जिस्ट करती? तो देखिए इसमें बी टू, इसमें होते हैं आपके फाइव, ठीक है, एटॉमिक नंबर आ गया। लिथियम का हो गया थ्री, बेरिलियम बी टू का आ गया थ्री, ये फुली फिल था, ठीक है, तो इसमें एक लेस था तो ये बी टू में एग्जिस्ट कर गया। बट फिर आता है आपका B two, B E two, तो इसमें हो गए बी ओ, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर तो रहता है ज़ीरो, तो जिसका बॉन्ड ऑर्डर ज़ीरो रहता है वो नॉर्मल कंडीशन में पाया नहीं जाता। तो यानी आपका option D is the correct. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Negative deviation of from Raoult's law of observation observe in which of the following binary liquid mixture. Negative क्या है, नेगेटिव होता क्या है? देखो पहले तो आपको राउल्ट्स लॉ समझना पड़ेगा। इसकी स्पेलिंग थोड़ा मिस्टेक है, R A O U L T S, ठीक है। राउल्ट्स लॉ क्या बोलता है? Partial pressure, partial vapour pressure of a solution, किसी का भी पार्शियल वेपर प्रेशर किसी भी सॉल्यूशन का इक्वल होता है वेपर प्रेशर ऑफ प्योर का जो ओरिजिनल होता है इनटू उसके मोल फ्रैक्शन के। तो अगर ये वैल्यू आती है ज़्यादा तो वो हो जाता है पॉजिटिव डेविएशन, अगर आती है कम तो वो हो जाती है नेगेटिव वैल्यू। तो इसमें से रहती है वैल्यू एसीटोन एंड आपका रहता है क्लोरोफॉर्म। यहाँ पे क्लोरीन की जगह आपका आएगा क्लोरोफॉर्म, तो यानी आपका option C is the correct. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, which of the following is a poisonous gas. I think हमने पहले भी ये क्वेश्चन किया हुआ है, तो आपका कोई गलत नहीं होना चाहिए। तो देखिए फॉस्जीन, इसका फॉर्मूला होता है सी ओ सी एल टू। आप सोचो कि फॉस्जीन अलग है, फॉस्फीन अलग है, इसका फॉर्मूला होता है पी एच थ्री, ठीक है। ओजोन, ओजोन तो पता है ओ थ्री। नाइट्रोलियम ये आता है C A C N two, ये करके भी हो सकता है, साथ में कुछ जगह नाइट्रोजन एक्स्ट्रा से भी लिखा हो सकता है, तो दोनों ही करेक्ट होंगे, तो आपका नाइट्रोलियम ही आएगा।
फर्टिलाइजर में इसका यूज़ होता है। तो देखिए जो आपका ये तो समझ आ गया, ओजोन के बारे में तो आपको पता ही है कि ओ थ्री है, हमें प्रोटेक्ट करती है यूवी रे से। फॉस्फीन, फॉस्फीन का यूज़ होता है स्मोक स्क्रीन, धुआं चलता है, धुआं निकालने के लिए, जैसे कि गायब होना किसने तो फेंक दिया गोला जैसा जो फॉस्फीन का होता है, और उससे क्या होगा, धुआं हो गया, तब तक लोगों को भागने का टाइम मिल गया। फॉस्जीन जो होती है वो होती है हमारी पॉइजनस गैस, यानी आपका ऑप्शन ए इज द करेक्ट. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following not applicable to the phenomena of a observation. इनमें से सॉरी ऑब्जर्वेशन एड्सॉर्प्शन आना था, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मिस्टेक कर दिया। अगर आपको पीडीएफ मिलेगी इसकी तो पीडीएफ में मैं इसकी जो मिस्टेक्स हैं थोड़ी सी वो करेक्ट कर दूंगी। तो यहाँ पे not if applicable in a adsorption क्या आ जाएगा, एडजॉर्प्शन। कौन सा फिनोमिना एड्सॉर्प्शन के लिए फॉलो नहीं होता? देखो दो कंसेप्ट पढ़े हैं, एड्सॉर्प्शन एक होता है एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन होता है डीप, ठीक है, एब्जॉर्ब कर लिया। एड्सॉर्प्शन होता है बाहर बाहर से। तो एड्सॉर्प्शन क्या होता है, सरफेस फिनोमिना होता है। तो सरफेस फिनोमिना होता है तो उससे लोअर तो हो रही एनर्जी, तो डेल्टा जी भी नेगेटिव आएगा, ठीक है, तो डेल्टा एस भी एंथैल्पी भी नेगेटिव आएगी आपकी एंट्रोपी। डेल्टा आपका एच भी नेगेटिव आएगा, और तो इसमें एक ऑप्शन आएगा तो ये तो नेगेटिव आ गए, तो ऑप्शन आपका वन इज द करेक्ट, क्योंकि ये अपोजिट है सबसे, ठीक है, एडजॉर्प्शन। देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपसे ये डिस्कस करना चाहती हूँ, अगर आपको 500 क्वेश्चंस की पीडीएफ बाद में जैसे कि मैं कंप्लीट कर दूंगी, अगर वो चाहिए होगी तो Comment करके बता देना, आपके लिए वो कंप्लीट आपको वो पीडीएफ मिल जाएगी जिसमें कि होंगे 500 क्वेश्चंस। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Bradic arc method can not be used to prepare colloidal solution of. ये कैन नॉट यूज, किसके लिए यूज नहीं किया जाता, तो वो होता है आपका आयरन, यानी आपका option B is the correct. Bragg arc में होता क्या है, डिस्पर्सन भी होती है एंड कंडेंसेशन भी साथ में होती है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Half life period is independent of initial concentration of a reactant form. Half life period independent initial concentration क्या होती है, हाफ जिसमें इंडिपेंडेंट होती है इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, तो वो आती है आपकी फर्स्ट ऑर्डर के लिए, यानी आपका ऑप्शन इज द करेक्ट.
चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Chemical formula of vermilion. Chemical formula vermilion का क्या होता है? तो वर्मिलियन होता है आपका एच जी एस, सिनेभर भी बोल सकते हैं। और सिनेभर किसका ओर होता है? मरकरी का। तो वर्मिला आ गया। Option is the correct. D two O, ये तो किसी का गलत नहीं होना चाहिए। हैवी वाटर, हैवी वाटर का कहाँ यूज किया जाता है? न्यूक्लियर रिएक्टर को स्लो डाउन करने के लिए। फिर आता है आपका एस आई ओ टू, ये आता है आपका क्वार्ट्ज, ग्लास मेकिंग में यूज होता है। फिर आता है आपका C O N H three O N H three, ठीक है, टू। तो ये आ गया आपका यूरिया। क्या आ गया ये? यूरिया। इसका यूज किया जाता है फर्टिलाइजर की तरह। तो आगे आई थिंक आपके चारों ऑप्शन क्लियर हो गए होंगे। इसी तरीके से आपका बनाया गया है ताकि आपके डाउट्स क्लियर हों। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है extent of physisorption of a gas increase with. किसकी वजह से फिजियोसॉर्प्शन इंक्रीज होता है? एक होता है केमिसॉर्प्शन, एक होता है फिजियोसॉर्प्शन जो फिजिकल बेसिस पे होता है। तो इंक्रीज होगा जब डिक्रीज होगा टेम्परेचर, यानी आपका ऑप्शन कौन सा बन जाता है करेक्ट? आपका ऑप्शन बन जाता है बी इज द करेक्ट. देखिए स्टूडेंट्स, अगर आपको किसी क्वेश्चन का पता ना हो तो आपको क्या करना चाहिए? आपको एलिमिनेशन टेक्निक लगानी चाहिए। सबसे पहले तो आप दो ऑप्शन तो ऐसे होते हैं कि दूर दूर से लगते हैं कि ये करेक्ट नहीं हो सकते, तो आप उनको इनकरेक्ट कर दीजिए। फिर दो ऑप्शन के बारे में डीपली सोचिए। जब आपके पास जैसे कि जिन क्वेश्चनों का डाउट होगा वो बाद में करनी है अटैम्प्ट, और बाद में भी इस तरीके से करना है एलिमिनेशन टेक्निक। जो नहीं, जैसे पता है कि ये बिल्कुल भी नहीं और हो सकता ऑप्शन, वो तो कट कर दिया। फिर सोचा इन दोनों में से कौन सा उससे रिलेटेड है, क्योंकि कभी ना कभी आपने कोई टॉपिक पढ़ा होगा तो माइंड में आपके स्ट्राइक कर ही जाती हैं चीज़ें। तो आप इस तरीके से आप निकाल सकते हो एग्जैक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, which of the following not a ore of aluminium. कौन सा ओर नहीं है एल्यूमिनियम का? तो देखिए ऑर्थोक्लेस, इसको हम बोलते हैं, एक और नाम से बोलते हैं हम फेल्डस्पर। तो इसका फॉर्मूला होता है K A L S I three O eight. ठीक है, ये हो गया। बॉक्साइट आपको पता है एल्यूमिनियम का ओर है, माइका भी आपका एल्यूमिनियम का ओर है, एंड एल्जीनेसाइट ओर है आपका लेड का, lead sulphate, L P B S O four. तो नॉट पूछा है तो यानी आपका option is the correct. Not वाले क्वेश्चन को हमेशा ध्यान रखिएगा कि नॉट वाले क्वेश्चन में हमेशा कंफ्यूजन होती ही होती है।
फिर आता है नेक्स्ट आपका basic strength of hydride of a group 15 element in a order. अब आपको बताना है बेसिक स्ट्रेंथ किस तरफ को इंक्रीज होती है, मतलब किस सबसे ज़्यादा किसकी होगी। देखो जब डाउन द ग्रुप जाते हैं हाइड्राइड के केस में ग्रुप 15 एलिमेंट में, तो क्या होता है, lone pair central atom size का इंक्रीज होता है, साइज जो उसका लोन पेयर इंक्रीज होता है उसकी वजह से हो जाती है बेसिसिटी डिक्रीज। तो सबसे ज़्यादा जो रहेगी वो रहेगी आपके नाइट्रोजन, फिर फॉस्फोरस, आर्सेनिक, फिर एंटीमनी, यानी ये आपका option B is the correct. तो ये चीज़ माइंड में रखना। नेक्स्ट आता है species having a plus I effect. कौन से स्पीसीज में प्लस आई इफेक्ट होता है? तो सबसे पहले आई इफेक्ट, इंडक्टिव इफेक्ट तो समझो। इंडक्टिव इफेक्ट होता है ऑलरेडी उसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा है, उसका परमानेंट इफेक्ट क्या होता है, वो आता है आपका प्लस आई इफेक्ट। तो, तो दो टाइप्स के होते हैं, एक हो गया प्लस, एक हो गया negative. Plus I effect attract करेगा electron less than a hydrogen, electron donating group होगा, और नेगेटिव आई होगा, अट्रैक्टिंग ग्रुप होगा, ठीक है। तो इनमें से कौन सा प्लस आई इफेक्ट शो करता है? तो इसमें से जो प्लस आई इफेक्ट शो करेगा तो देखेंगे सी जो एच ओ है ये नेगेटिव आई शो करता है, ठीक है। तो यानी यहाँ से आपके प्लस आई नेगेटिव आई के सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो रहे हैं। सी एच ओ, फिर आता है आपका ये हो गया, फिर आता है आपका N O two and C O O H आपका, फिर ऑप्शन डी जो आता है ये आता है आपका प्लस आई इफेक्ट, और सारे क्या है ये नेगेटिव आई इफेक्ट शो करते हैं। नेक्स्ट आता है among the following most stable carbonium ion, कौन सा मोस्ट स्टेबल है? तो देखिए कार्बोनियम में टर्शरी होता है मोस्ट स्टेबल, फिर सेकेंडरी, फिर प्राइमरी, फिर आपका मिथेन आ जाता है। क्योंकि इसमें डीलोकलाइजेशन होती है, जितनी डीलोकलाइजेशन होगी उतना स्टेबल हो जाएगा। तो यानी टर्शरी का ऑप्शन है आपका बी, तो B is the correct. Order करके भी शो कर सकते हैं कि ऑर्डर शो किया होगा या डायरेक्टली आपको इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Next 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 question करते हैं। नेक्स्ट आता है आपका which of the following is an insulator. Insulator वो होते हैं जिनसे कि इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती। तो ग्रेफाइट से भी होती है, एल्यूमिनियम से भी होती है, सिलिकॉन से भी होती है, बट आपका ऑप्शन सी जो है डायमंड से आपकी इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती। ये आते हैं इंसुलेटर, यानी आपका option C is the correct. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है which of the following element can be involve a d pi, p pi and d pi bonding. D pi, ठीक है, डी पाई बॉन्डिंग। तो देखो p pi p pi bonding उनमें होगी जहाँ पे पी ऑर्बिटल होगा, और जिसमें अगर आपका डी ऑर्बिटल है तो उसी में हो पाएगी ना डी पाई, तो कार्बन, नाइट्रोजन एंड बोरोन ये तो आपके सेकंड पीरियड के आगे, इसमें तो डी ऑर्बिटल खाली नहीं होता, तो होता है फॉस्फोरस में, तो थर्ड पीरियड में आता है। तो यहाँ पे होगी D pi P pi bonding, यानी आपका ऑप्शन सी इज करेक्ट। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following oxide is a peroxide, कौन सा इसमें पर ऑक्साइड है? तो देखिए, तो आपका आता है इनमें से कौन सा शो करेगा, तो देखो इसमें शो करेगा बी ए ओ, ठीक है, कैसे बनेगा बी ए ओ टू, तो ये बनेगा कैसे? तो ये बनेगा आपका जैसे कि बेरियम हाइड्रोक्साइड का रिएक्ट किया peroxide H two O two के साथ, तो बना आपका B A O two and two H two O. तो ऑप्शन आपको मैंने बता दिया, option C is the correct. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Orthophosphoric acid on heating give, orthophosphoric acid इसका फॉर्मूला जो बनता है आपका वो होता है H three P O four, और जब हीट किया जाए तो बनता है एच पी ओ थ्री। तो ये बन गया आपका मेटाफॉस्फोरिक एसिड, यानी आपका ऑप्शन इज द करेक्ट. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The hybridization of orbital of a nitrogen atom N O three negative, N O two positive and N H four. तो देखो इसमें से नाइट्रोजन जो एन है इसमें आते हैं आपके थ्री बॉन्ड पेयर, एन ओ टू में जो आते हैं वो आते हैं आपके two bond pair, and N H four में आते हैं आपके फोर बॉन्ड पेयर। तो इसमें होगी एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन और एन ओ टू में होगी आपकी S P and N O three negative में होगी आपकी एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, यानी आपका ऑप्शन इज द करेक्ट. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Liquid hydrocarbon can be convert to a mixture of a gaseous hydrocarbon by, किस मेथड से किया जाता है? तो ये किया जाता है क्रैकिंग से, यानी आपका ऑप्शन डी इज द करेक्ट. फिर चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Soil salinity can be measure by, soil salinity कैसे मेजर की जाती है? ये की जाती है पोटेंशियोमीटर द्वारा, कैलोरीमीट्री द्वारा या कंडक्टिविटी के द्वारा। तो ये की जाती है कंडक्टिविटी ऑफ वाटर की चेक, तो सॉइल सैलिनिटी चेक की जाती है। तो यानी आपका ऑप्शन सी इज द करेक्ट. चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं आपका। फिर क्वेश्चन ये आता है आपका sulphide ores are common for metal. Sulphide ore किस मेटल के लिए, किन के लिए कॉमन होते हैं? ये आता है सिल्वर, कॉपर एंड लेड, यानी आपका ऑप्शन इज द करेक्ट. ठीक है, ये क्लियर हो गया। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है which of the following is an example of elimination reaction. कौन सा इसमें से एलिमिनेशन रिएक्शन में एग्जाम्पल है क्लोरिनेशन मीथेन या डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल या नाइट्रेशन ऑफ ए बेंजीन या आपको हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ ए इथेन। तो ये होगी इथाइलिन, सॉरी ये होती है आपकी option B is the correct. Dehydration of alcohol क्या है ये? ये है एक एलिमिनेशन रिएक्शन, क्योंकि यहाँ पे की जाती है डिहाइड्रेशन मतलब वाटर की रिमूविंग, तो एलिमिनेशन रिएक्शन है। तो इसके साथ आज की क्लास फिनिश होगी आपकी। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट क्वेश्चंस करेंगे। एंड आपको कोई डाउट होगा तो आप पूछ लीजिएगा कमेंट करके। बाकी इस चैनल पे आपको वीडियोस मिल जाएंगी six to tenth complete notes with आपको कुछ क्लासेस आपको ओवरव्यू मिल जाएगा सिक्स टेंथ, टेंथ का। साथ ही साथ आपको इसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं क्वेश्चन क्वेश्चन फॉर्म में, MCQ टाइप नहीं, क्वेश्चन फॉर्म में भी Chemistry के मिल जाएंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Telegram चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पे आपको वीडियोस भी मिल जाएंगी। अगर आपको नोट्स चाहिए, स्पेसिफिक चाहिए, तो आप वहाँ पे हमारे साथ बात कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं और आपके सारे डाउट्स क्लियर किए जाएंगे। अगर आपको वन वीक बचा है आई थिंक TET medical के लिए, तो आपको कोई भी डाउट होगा, वन वीक में कुछ तैयारी करनी होगी तो कमेंट करके बता दीजिएगा, आपको वो भी पर्सनल गाइडेंस प्रोवाइड करवाई जाएगी। और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक शेयर हमें मोटिवेट करते हैं और बेटर काम करने के लिए।
चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thanks for watching.